हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ विश्यूर तो आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कि Microsoft Excel में Circle Invalid Data Option के स्तमाल हम कैसे करते हैं पहले मैं दिखा देता हूँ कि यह option आपको मिलेगा कहां पर इसके लिए हमको जाना है उपर के ribbon में data tab में उसके बाद right set में जब आप जाएंगे तो data tool वाले section में यहां देखिए यह है data validation का option उसके बगल में इस drop down पर क्लिक करेंगे तो यहां पर देखिए यह है circle invalid data का option लेकिन आप इसको directly इस्तमाल नहीं कर सकते हैं इसके लिए पहले हमें data validation करना होता है ठीक है अभी मैं example की मदद से आपको यह समझा देता हूँ अब आप यहां देख सकते हैं कि हमारे पास कुछ number है मैंने 1 से लेकर 80 तक number यहां पर देखिए लिए हुए है ठीक है अब अगर हम यह चाहते हैं कि 10 से पहले वाले जितने number है वो circle हो जाए और 60 के बाद वाले number वो circle हो जाए आप कोई भी range अपने साब से select कर सकते हैं मैं य इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे पूरे data को हम यहां तक select कर लेंगे और इसके बाद हम करेंगे data validation तो फिर हमें वापा से data type पर जाना है उसी तरीके से उसके बाद right side में यहां पर data tool वाले section में data validation पर इस बगल में इस drop down पर click करना है और यहां से data validation को click कर देना है ठी जब आप whole number select करेंगे तो नीचे देखिए data के नीचे जहां bitwin दिखा रहा है ठीक है हमें bitwin ही लेना है आप कोई और option ले सकते हैं आप not bitwin ले सकते हैं equal to ले सकते है not equal to greater than कोई भी ले सकते हैं मैं इस सम्झाने के लिए bitwin ले रहा हूँ अब हम चाह रहे है कि minimum जो number है वो 10 ह यानि 10 से पहले वाले जो है वो circle करने हैं हमें और maximum जो number है वो 60 यानि 60 के बाद वाले वो circle करने है ठीक है यह हमने यहां से ok select करके उसके बाद ok पे click कर दिया अभी कुछ नई show करेगा अभी आपको कहीं और click नहीं करना वापस से हमको जाना है data tool के just ऊपर data validation के option में इस bugle के इन वाली data पे click कर दिये अब इस बार जब आप click करेंगे तो यह देखिए 10 से पहले वाले सारे circle हो गए और 60 के बाद वाले सारे circle हो गए